Rajasthan का रुख करते हैं, जहां पर धौलपुर में BJP नेता मुश्ताक कुरैशी पर कुछ अज्ञात लोगों ने जानलेवा हमला कर दिया। इस हमले में वो गंभीर रूप से जख्मी हो गए। हालांकि Rajasthan पुलिस का कहना है कि मुश्ताक कुरैशी पर हमला रंजिश का नतीजा है।
सुनसान सड़क और गाड़ी से उतरते कुछ बदमाश, हाथ में लाठी, मुंह पर नकाब और गाड़ी से उतरकर तेजी से किसी के घर के अंदर दाखिल होते बदमाश। लेकिन इसके बाद सी सी टी वी की तस्वीरों में जो कुछ दिखता है वो दहशत पैदा कर देता है। बीच सड़क पर ये गुंडे किसी शख्स को जानवर की तरह डंडे से पीट रहे हैं। गुंडे जमीन पर पड़े शख्स पर ऐसे डंडे बरसा रहे हैं जैसे उनकी जान लेने के लिए ही आए हो। दरअसल ये तस्वीरें Rajasthan के धौलपुर की हैं, जहां कुछ गुंडों ने BJP के मंडल अध्यक्ष मुश्ताक कुरैशी पर जानलेवा हमला कर दिया। यह हमला सुबह पांच बजे किया गया और वो भी उस इलाके में जहां एस पी और कलेक्टर ऑफिस महज चंद कदम पर है। सुबह सुबह पार्टी कार्यकर्ता पर हुए इस हमले को लेकर BJP अब गहलोत सरकार को घेरने की तैयारी में है।
Rajasthan सरकार में और Rajasthan के मुख्यमंत्री जो कि गृह मंत्री भी है श्री Ashok gehlot जी से आग्रह करना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के किसी भी कार्यकर्ता के ऊपर हम हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे। तुरंत प्रशासन को सख्त निर्देश दें कि उन अपराधियों को गिरफ्तार करें और न्याय की व्यवस्था करें, अन्य अन्यथा भारतीय जनता पार्टी के सब कार्यकर्ताओं को मजबूरन सड़कों पर आकर आंदोलन करना पड़ेगा। इस Rajasthan के अंदर कानून व्यवस्था बिगड़ती जा रही है।
हालांकि Rajasthan पुलिस की माने तो इस हमले का सियासी कनेक्शन कहीं से नहीं है। असल में BJP नेता मुश्ताक कुरैशी का दूसरे पक्ष से नीलामी को लेकर विवाद चल रहा था, जिसके चलते उन पर जानलेवा हमला किया गया।
इसमें कोई पॉलिटिकल इश्यू नहीं है। एक मुश्ताक कुरैशी है और एक जहूर है, दोनों के बीच में विवाद है पशुओं की हाट को लेके। एक ने नीलामी में बोली ज़्यादा लगा दी, दूसरे ने कम लगा के और अपने फेवर में ले ली। एक ने कम लगाई, दूसरे ने ज़्यादा लगा के अपने पक्ष में करा ली। इस बात को लेके आपस में विवाद की स्थिति थी और इसको लेके सुबह सुबह मुश्ताक के साथ में कुछ लोगों ने, जिसमें जहूरा और उसके लोग थे, मारपीट कर दी।
विवाद चाहे जो भी हो, लेकिन जिस तरीके से बदमाशों ने BJP नेता पर हमला किया, उससे तो यही लगता है कि गहलोत सरकार में कानून का खौफ गुंडे बदमाशों को नहीं। Team news nation.